हेलो गाइज विल्कम बैक वन माई चैनल मैज्स विप माजिक आज हम लोग क्लास एट का न्यू चैप्टर शुरू करेंगे जो की आरे सगरवाल बुक से चैप्टर नबर 18 है ठीक है और इसका नाम है एरिया ओफ ट्रेपिजिम एंड पॉलिगन ठीक है तो चलो शुरू करते बिना देर किये वह और अगर विडियो अच्छा लगए तो प्लीज दो ऌट फोगिख दो लाइक ईंक् putting अगर आफ ही तक हापने चैनल सब्श्काइब on your channel give me एक और शुरूश कियो कहने का सेंस है कि ट्रेपिजिम क्या है तो ट्रेपिजिम क्या है और ट्रेपिजिम इस होता है, तो four-sided closed figure, चार side का बंद figure, ठीक है, चार side का closed figure, तो a trapezium is a four-sided closed figure, या quadrilateral, ठीक है, having one pair, parallel opposite side, तो एक pair जिसका, ठीक है, ना opposite वाला, वो क्या होना चाहिए, parallel, कम से कम एक, कम से कम क्या, एक pair जो होता है, वो हमेशा parallel होना चाहिए, जैसे, जैसे, this side and this side, ओके, तो ये जो pair है, ये, इसके क्या है, parallel है, एक pair क्या होना चाहिए, parallel, and you know, the meaning of parallel, जो कभी भी अगर लाइन को extend कर भी दिया जाए, तो आपस में कभी भी ना मिले, उसे क्या कहते है, parallel लाइन कहते है, ठीक है, तो एक pair क्या होगा, parallel, और दूसरा जो opposite pair, ये parallel नहीं है, because if you'll extend this line, यहाँ पे अगर आगे खीचते हैं, और इस line को भी ऐसे extend करते हैं, तो ये कभी ना कभी आपस में क्या हो जाएगा, मिल जाएगा, मिट कर जाएगा है, तो ये, स्रिफ एक pair होना चाहिए, parallel, एक opposite pair क्या होना चाहिए, parallel होना चाहिए, ठीक है, तो trapezium is clear, कि a trapezium क्या है, तो quadrilateral, quadrilateral क्या होता है, four-sided closed figure, ठीक है, जो की line segment से बनता है, having one pair of parallel opposite side, एक pair जिसका क्या होता है, एक pair जो है ना, दो pair है ना, एक ये pair है, इन दोनों का pair, और ये एक pair है, तो एक pair क्या होना चाहिए, parallel होना चाहिए, opposite side का, इसकी opposite ये, और इसकी opposite ये, तो कम से कम, not कम से कम, एक pair क्या होना चाहिए, parallel होना चाहिए, अब जैसे, तो इस line is parallel to which line तो ये क्या है parallelogram ये और ये parallel नहीं है ये line और ये line non parallel है non parallel means जो parallel ना हो से कहते है non parallel क्योंकि ये आपस में कभी ना कभी कही ना कही आकर क्या कर जाएगा meet कर जाएगा तो ये क्या है non-parallel lines है और यह क्या है this one is the parallel lines clear trapezium तो किसी तरीके से भी trapezium बन सकता है but trapezium four-sided figure होना चाहिए और जिसका एक pair जो होना चाहिए opposite का वो parallel होना चाहिए और दूसरा pair क्या होना चाहिए non-parallel होना चाहिए चलो clear अब देखो isoceles trapezium तो a trapezium is said to be isoceles trapezium if its non-parallel sites are equal कहने का से आइसो सेलेस मिन्स क्या होता है जिसका दो sites equal हो ठीक है ना तो non-parallel sorry isoceles trapezium क्या होता है ऐसा ट्रेपीजियम ध्यान से समझना ऐसा ट्रेपीजियम दो तरह के trapezium बना रहे आपको और एक तो in these two trapezium what similarity we can see what this similarity we can see कि देखो ये line ठीक है इसके parallel है तो ये तो similarity होगे इसका ये parallel trapezium तो है लेकिन इसमें ये जो line है ना this मान लो this one is 5 cm and this one is also 5 cm this one is 2 cm and this one is 5 cm तो क्या है ने कि इस वाले में जो non parallel है non parallel तो ये और ये है ये जो non parallel side से वो क्या है equal होगा non parallel sides क्या होगा equal parallel side equal नहीं non parallel side क्या होगा बराबर अगर ऐसा trapezium जिसमें जो एक पेर तो parallel होगा ये opposite side का और दूसरा जो non parallel होगा याद रखने non parallel वाला side जो होगा वो क्या होगा अगर दोनों का non parallel side का length बराबर है तो समझना वो isoseles trapezium है और अगर जैसे मान लो एक 2 cm और एक 5 cm दिया यानि यहाँ पे length सेम नहीं है है ना तो यह simple सा trapezium लेकिन अगर non parallel side का length सेम है तो वो isoseles trapezium is it clear naming आप कर सकते A E B C D ठीक है तो A, B and C, D जो हुआ वो parallel side ठीक है non parallel side A, D and B, C A, D and B, C are the non parallel side but these two non parallel sides are but these non parallel sides are equal ठीक है तो अगर equal हो तो वो isoseles अगर equal ना हो तो वो simple सा trapezium trapezium तो हो गाई मान लो EF, GH EF is parallel to GH EF EF is parallel to GH but non parallel sides क्या है यह EH and FG are the two non parallel sides ओक है चलिए अब समझते हैं हम लोग area of trapezium ओके so देखो area of trapezium क्या होता है क्या है formula जैसे area of rectangle होता है length into breadth है ना area of square होता है side into side उसी तरीके से area of trapezium क्या होता है यानि one by two into sum of parallel side मतलब जो parallel sides होंगे उनके जो length होंगे उसका sum into distance between them और तो जो them means for what कि वो जो parallel sides है उसके बीच का distance like देखो suppose this is the trapezium okay this one is the trapezium तो कैसे area निकालेंगे suppose if it is given 5 cm and this one is 10 cm okay this one is 10 cm okay and height देखो तो distance between them मतलब इन दोनो parallel lines के बीच का distance तो याद रखना distance जो होगा ये हो सकता है ये हो सकता है कहीं से भी हो सकता है ठीक है बट ये distance कभी नहीं होगा ये distance हम नहीं ले सकते या ये distance नहीं ले सकते याद रखना है slanting कभी भी distance नहीं होगा वो perpendicular distance हमेसा होता है ठीक है distance जैसे इस parallel line और इस parallel line के बीच का जो ये distance होगा ये perpendicular distance हाँ यह होगा distance, यह इसे कभी भी distance नहीं लेंगे, यह जो non-parallel side का जो length दिया होगा न, उसे कभी भी हम distance नहीं मानेंगे, okay, and suppose this one is given, this one, यह जो height होगा, यह मानलो दिया है, यह भी मानलो, यह दिया 8 cm, suppose, ठीक है, तो देखो कैसे area निकालेंगे, area हमें निकालना, area of trapezium, ठीक है, trapezium swat में trap लिग सकते हैं, half into sum of parallel sides, okay, tell me the parallel sides का length क्या है, 10 cm, plus this 5 cm, okay, into distance between them, यानि यह distance, it's 8 cm, okay, clear, बिल्कुल formula पर पुटकिया, half, half, into, into, sum of the parallel sides, okay, we will write the length of the parallel sides, तो length is 10 cm एक, और दूसरा 5, तो 10 प्लस 5 sum है, इसलिए add किया, into, okay, distance between them, तो we will add the distance between the parallel, we will go for the distance between the parallel lines, okay, not this one, non parallel side का malo length दिया है, ठीके, तो उसे नहीं लेंगे हम कभी भी, distance यह वाला होगा, तो it's 8, so here, now 1 by 2 into 10 plus 5, 15 into 8, okay, तो A2 से यह गया, 4 time में, now 15 into cm दिया था, okay, तो 15 into 4, it will be 60 cm square, clear, इस तरीके से हम लोग area निकालेंगे, trapezium का, तो चलिये, आते exercise 8A पे, 8A के कुछ questions को हम लोग देखते हैं, ताकि हमारा कुछ questions बिलकुल clear हो, और बिलकुल formula पे जो है, ठीके, चलिये, look, the first question from your exercise 18A, the first question is, find the area of trapezium, we have to find the area of trapezium, whose parallel sides are, जिसका parallel side का length दिया, एक 24 cm, another one is 20 cm, and the distance between them, means the distance between the two parallel sides, is 15 cm, तो we have to calculate the area, तो no problem at all, the first one is, okay, 24 cm एक, longest अपने सही समझ जाना है, कि ये लंबा वाला 24 होगा, this one is 20 cm, and the distance between them is 15, okay, the distance this one, this one will be 15 cm, so can't we find the area, तो देखो, half into sum of parallel sides, तो 20 plus 24, okay, into, this is cm, okay, into this 15 cm, okay, चलो, 1 by 2 into, this will, after adding this, we will get 44 cm, into 15 cm, so, dividing this 2 by, this 44 by this 2, we will get 22, and, okay, after multiplying this 22 into 15, we will get, it will be 330 cm square, okay, उसी तरीके से दूसरा question है, find the area of the trapezeum, whose parallel sides are, this one, and this one, two parallel sides का लेंथ दिया है, and the distance between them is 16 cm, can't you find out, this is so easy, now, see question number 3, here, लिकाँ, the shape of the top of the table, is trapezeum, देखो, काहँ, the shape of the top surface of a table is trapezeum, you can see, the figure is already given, है ना तो यह जो table है ना उसका जो top surface है means जिस पे हम लोग रख कर खाते like this one this one is the top surface okay तो top surface जो है उस table का वो trapezium shape है its parallel sides are 1 meter and 1.4 meter इसका parallel sides जो है ना वो एक 1 meter है दूसरा 1.4 meter है and the perpendicular distance between them is 0.9 और इन दोनों के बीच का यह जो perpendicular distance है okay ना distance तो यह भी है but the perpendicular distance है ना यह और perpendicular distance को ही लेते यह simple से कहीं पर distance दिया तो इसे लेंगे और कहीं mention होगा non parallel तो आपका वो लिखा रहेगा ठीक है तो यह perpendicular distance इन दोनों के बीच का 0.9 meter तो it is written find the area so can't we find out the area है ना तो look तो we will write the area of the top of table ठीक है और table कैसा है trapezium so we will put the formula of area of trapezium है ना half 1 into okay also look for the unit meter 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 ठीक है चलो ठीक है तो 1 1.4 meter plus 1 meter okay into 0.9 meter clear now here 1 by 2 after adding this this is one integral part it's not in decimal part so we will write 2.4 meter into 0.9 meter okay 2 say divide हो सकते है we will get 1.2 meter है ना तो so let's multiply this this 1.2 into 9 okay forget about the decimal पहले suppose this is 12 and this is 9 तो 12 को 9 से multiply करेंगे we will get 108 okay and here it was decimal number both was decimal number so after getting the product will check after decimal how many dessert 1 and here 1 1 plus 1 2 तो back से एक दो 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 दिजिट के बाद decimal हम लोग देखेंगे पहले multiply कर देंगे इसे बिना decimal को इग्नोर करके ठीक है तो यह 12 into 9 108 अब decimal में लाना तो यहाँ decimal के बाद कितने डिजिट एक और यहाँ decimal के बाद एक और एक कितना होगे दो तो बैक से दो डिजिट के बाद decimal दे दिया simple सा question था चलिए अब देखेंगे अब अब हम लोग next class में मिलेंगे फिर next questions के साथ ठीक है चलिए thank you